विजडम तीथ यानि जिसे अकल डाट बोलते हैं, हमारे मूँ में टोटल 32 टीथ होते हैं, जिसमें से चार विजडम तूथ लेट आते हैं। अब कई लोगों ने ऐसा सोचा होगा कि ये विजडम तूथ को ये नाम क्यों पड़ा है? और क्या वो यूसफुल है हमारे लिए? जब इनसान के मिल्क टीथ गिरते हैं, तब 10-12 साल की एज में परमिनन टीथ आते हैं। पर विजडम तीथ इनसान को 17-20 की एज में आते इसलिए इस तीथ को विजडम तूथ नाम दिया गया है। कुछ लोगों को विजडम तूथ आते ही नहीं है और कुछ लोगों को एक विजडम तीथ होता है या फिर चार होते हैं। बहुत रेरली किसी को चार से ज्यादा विजडम तूथ आ सकते हैं। आज इस वीडियो म हम आपको बताएंगे कि विज्डम तीज क्यों आते हैं और हमारे लिए ये यूसफुल है भी या नहीं लेकिन अब आगे जाने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आसकाई गुरू को सब्सक्राइब करना ना भूले हमारे पुरवज जब रफ फूड खाते थे जैसे कि रूट्स पत्ते मीट तब उनको खाना ज्यादा चबाने की जरुवत परती थी क्योंकि वह फूड अंकुक्ड होता था जिस वज़े से ऐसा हार्ड फूड चबाने को उनको शाप तीट की जरुवत थी पर जैसे जैसे विज़्टम तूथ आता है तब बाकी तीट की वज़़ज से विज़्दम तूथ को प्लेंस नहीं मिलती है और उट अने के फेज में गंव में बहुत होता है evolutionary biologist wisdom tooth को vestigial organ मानते हैं यानि कि जो organ evaluation की वज़े से functionless हो गए है आज के वक्त में हमें wisdom teeth से खाना चबाने के लिए जरुरत नहीं पड़ती है क्योंकि हम cooked food खाते हैं जो चबाने में soft होता है इसलिए wisdom teeth की वज़र से अगर किसी किसी को तकलीफ होती है तो वो teeth निकाल देते हैं लेकिन अगर आप ये teeth 30 age के पहले निकालते हैं तो ज्यादा तकलीफ नहीं होती है और surgery चली ठीक हो जाती है पर अगर आप wisdom teeth 35 age के बाद निकालते हैं तो बहुत तकलीफ हो सकती है और surgery ठीक होने में भी ज्यादा time लग सकता है जिन लोगों को चार से ज्यादा wisdom tooth होते हैं उनको बहुत सारी problems होती है उससे और scientific research से इस बात की को information नहीं मिली है कि wisdom tooth हर इंसान को अलग number में क्यों आते है या फिर किसी किसी को आते ही नहीं है तो यह थी जानकारी कि हमें wisdom teeth क्यों आते है आपके इस वीडियो पर क्या views है वह हमें comment में जरूर बताईए और अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा तो इसे like, share और subscribe सरूर करे और अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तो धन्यवाद